अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ ये शाही chicken gravy. तो एकदम आज मैं बनाने वाली हूँ एक अलग अंदाज में एकदम वाइट ग्रेवी वाला शाही चिकन। आपने ये पहले नहीं खाया होगा मेरे तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं अपना चिकन बनाना। तो उसके लिए मैंने ये साढ़े सात सौ ग्राम चिकन लिया है। मैंने इसे मिक्स के साथ लिया है। इसमें हड्डियाँ भी हैं और साफ बोटी का भी है। हमने इसे छोटी छोटी बोटी के साथ लिया है। आप इसे लें तो छोटी पीसेस करवा के लें। तो इसे अच्छे से वॉश करके मैंने कई पानी से धोया है और प्लेट में निकाल लिया है। इस तरीके के पीस लेने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपना चिकन बनाना। सबसे पहले इसे हम मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हमने एक बाउल लिया है, इसे उसमें शिफ्ट कर लेंगे अपने सारे चिकन को। तो हमने सारा चिकन अपने बाउल में डाल लिया है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे कुछ बेसिक मसाले। तो ये देखिए हाफ़ टी स्पून हमारे पास कसूरी मेथी है, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला है, वन टीस्पून हमने ये हरी वाली मिर्च ली है कुटी हुई, हाफ़ टी स्पून चिल्ली फ्लेक्स लिए हैं और हाफ़ टी स्पून जीरा लिया है, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर लिया है और हाफ़ टी स्पून ये हमने भुना हुआ कुटा हुआ धनिया पाउडर लिया है, हाफ़ टी स्पून हमने ये कुटी हुई मिर्च ली हैं। तो ये हमारे सारे मसाले हो चुके हैं, मैंने बता दिया है आपको। अब ये हम ऐड कर देंगे अपने चिकन में। अगर आपके पास ये सारे मसाले नहीं हैं तो आप थोड़े कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। वन टीस्पून भर के नमक ऐड कर देंगे। वन टीस्पून हम ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर देंगे इसके अंदर और ये एक मुट्ठी हरा धनिया डाल देंगे फ्रेश। सौ ग्राम हम दही भी ऐड कर देते हैं इसके अंदर। तो सारा सामान हमारा जा चुका है इसके अंदर। अब इसे हम हाथ से मिक्स कर लेंगे। सबसे अच्छा वैसे ये हाथ से ही मिक्स होता है। तो ये देखिए इस तरीके से मैं इसे हाथ से मिक्स कर लूँगी। तो मैंने सारे चिकन को हाथ से मिक्स कर लिया है। अब तकरीबन मैं इसे एक घंटे के रेस्ट पर छोड़ दूँगी। उसके बाद मैं इसे बनाऊँगी। तो देखिए चिकन को हमारे रखे हुए एक घंटा हो गया है तकरीबन। तो मैंने ये डेढ़ सौ ग्राम ऑयल ले लिया है कढ़ाई में। ऑयल को हमने गरम कर लिया है। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तो दो लौंग, दो सफ़ेद इलायची हम इसमें हमने ऐड कर दी हैं। तो इसे थोड़ा सा हम चटकने देंगे। अब इसके अंदर ऐड करेंगे ये हमारे पास तीन बड़े साइज़ की प्याज थी जिसे हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है एकदम बारीक बारीक। तो देखिए प्याज को अच्छे से भून लिया है हमने। तो खूब अच्छे से भूनेंगे हम, तब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो देखिए हमारे प्याज का कलर एकदम चेंज हो गया है। वन टीस्पून भर के हम ये अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे इसके अंदर। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने।
अब इसके अंदर ऐड कर देंगे अपना चिकन जो हमने मैरिनेट करके रखा था। तो ये चिकन खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। आप मेरे तरीके से इस चिकन को ज़रूर बनाएं और आपके घर मेहमान आए हों तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। एकदम अलग सा चिकन है ये, शाही वाला। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। ये देखिए लग रहा है ना कितना बढ़िया देखने में अभी से ही। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। अब थोड़ा सा बाउल में पानी घुमा के डाल देंगे हम एक चमचे के करीब, क्योंकि हमें अपने चिकन को गलाना भी है। बस इतना ही पानी ऐड करेंगे। अब इसे ढक के रख देंगे हम। तकरीबन छः सात मिनट के बाद हम खोल के देखेंगे अपने चिकन को। तो ये देखिए हमने छः सात मिनट के बाद इसे खोल के देखा है। तकरीबन इतना टाइम हो चुका है इसे पकते पकते। तो ये बोन से अलग होने लगा है हमारा चिकन, एकदम गल चुका है। तकरीबन हमारा अस्सी परसेंट चिकन कुक हो चुका है। थोड़ा सा और पकाएंगे बस हम इसे, ज़्यादा नहीं पकाना हमें। अगर आपको इस वक्त इसमें कोई चीज़ कम लगे तो आप ऐड कर दें। हमें हल्का सा नमक और थोड़ी सी मिर्च कम लग रही थी तो हमने हाफ़ टी स्पून ये चिल्ली फ्लेक्स, हाफ़ टी स्पून नमक और ये हाफ़ टी स्पून हमारे पास शाही कढ़ाई गरम मसाला है। ये हमने घर में बना के रखा है। आपकी इसकी रेसिपी जाननी है तो आप मुझे कमेंट में बताएं। तो ये मिक्स कर दिया है हमने। इसे डालने से हमारा चिकन का टेस्ट दुगना हो जाता है। तो देखिए तकरीबन हमने इसे चार पाँच मिनट के लिए और बना लिया है। गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ कर दिया है। तो हमारा वाइट ग्रेवी चिकन बनके रेडी है एकदम शाही अंदाज में। देख सकते हैं आप कितना लाजवाब लग रहा है ना हमारा चिकन। आप मेरे तरीके से इस चिकन को ज़रूर बनाएं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।